Hello everyone, I Harmeet welcome you all in this video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं that how you can become a successful freelancer in 2024. So so, अगर आप एक फ्रीलांसर हैं या freelancing स्टार्ट करना चाहते हैं, ऑलरेडी काम कर रहे हैं, एक extra source of income generate करना चाहते हैं, तो कहाँ से स्टार्ट करें, कौन से प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करें, कौन से स्किल्स अभी ज़्यादा ट्रेंड में हैं, मतलब जिनको लोग हायर कर रहे हैं एज अ फ्रीलांसर। उसी के साथ ही कुछ ऐसी चीज़ें जिनका ध्यान रखना आपको ज़रूरी है इस टाइम में, वो सारी चीज़ें इसी एक वीडियो में समझेंगे। तो this can be a wonderful startup for you guys. बाकी फ्रीलांसिंग का कोर्स आपने करना है, फ्री कोर्स है, डोंट वरी, इसी चैनल पर वीडियो है, कंप्लीट कोर्स है और थोड़ी सी लॉन्ग वीडियो है, बट उसमें पूरा freelancing कवर किया गया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, पूरी वीडियो देखिए, एक एक टूल किस तरह से आपको यूज़ करना है, अकाउंट कैसे बनाने हैं, कैसे अपने क्लाइंट्स को अप्रोच करना है, सारी डिटेल उस वीडियो में दी गई है, तो वॉच that video, ठीक है। और अभी नहीं, इस वीडियो को देखने के बाद में। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी freelancing ना काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है, ऑफ कोर्स काफ़ी लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं। अ, उसका रीज़न ये है कि it is flexible. आज के टाइम में बहुत ज़्यादा लोगों को ये चाहिए कि वो अपना ना मतलब वर्क लाइफ बैलेंस मेंटेन कर पाएँ, तो freelancing में ये चीज़ें आप कर पाते हो। You can travel and you can work, है ना। लेकिन ये इतना आसान भी नहीं है ऑफ कोर्स, इसके लिए आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है और प्लस यहाँ पर एक जो इनकम की स्टेबिलिटी नहीं रहती ऑफ कोर्स, कभी आपको काम मिलेगा कभी नहीं मिलेगा। बाय the way, जो लोग न्यू हैं, जिनको नहीं पता freelancing क्या होता है, मैं बता देती हूँ। freelancing का मतलब होता है प्रोजेक्ट बेसिस पर, टास्क बेसिस पर किसी के लिए काम करना। मतलब आपको प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, आपको टास्क मिलेंगे, आप उनको करोगे काम को और फिर उसके बदले में आपको पे किया जाएगा। अभी इसमें क्लाइंट्स भी आपको ढूंढने हैं, उनसे डील भी आप ही को करनी है, काम भी आपने ही करना है, उनको सबमिशन भी आपने ही करना है, then उसके बाद में पेमेंट भी आप ही को कलेक्ट करनी है। So you are basically one man army. अब जॉब क्या होता है कि भाई आपको किसी ने हायर कर लिया, वो जो आपको काम दे रहा है वो आपको करना है एंड बदले में आपको सैलरी या आपका पैकेज जो है वो आपको मिल रहा है। बिजनेस में ये होता है कि आप एक फर्म सेटअप करते हो, आप एक बिजनेस एक पर्टिकुलर फील्ड में सेटअप करते हो और then उसके बाद में आप जो है मार्केटिंग अपना डिपार्टमेंट अलग बनाते हो, मार्केटिंग करते हो, then उसके बाद में प्रोजेक्ट्स आते हैं, वो पूरा एक प्रोसेस होता है। बट freelancing में बेसिकली वन मैन आर्मी आप इसको कह सकते हो। आप सबसे पहले बात करते हैं कि freelancing कौन से कौन से फील्ड्स में आज के टाइम में पॉपुलर चल रहा है। तो ये जो पर्टिकुलर वीडियो है इसको हमने डिवाइड किया है पांच पार्ट्स में। पहला पार्ट है डेवलप इन डिमांड स्किल्स, मतलब वो कौन से स्किल्स हैं जो आज के टाइम में थोड़े ज़्यादा पॉपुलर चल रहे हैं जिन पर आप काम कर सकते हो। दूसरी चीज़, कैसे अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस बनाएं जिससे कि हमें क्लाइंट्स मिल पाएँ, ठीक है। ऑफलाइन प्रेजेंस तो आपके जो नोन है उन्हीं में आपको मार्केटिंग करनी पड़ेगी, बट ऑनलाइन अपनी प्रेजेंस कैसे बनाएं। दूसरी चीज़ है, जब आप एक फ्रीलांसर बन चुके हो, क्लाइंट्स भी आपको आ रहे हैं, तो वो अपनी वो रेपुटेशन कैसे बना के रखें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइंट्स आपको मिलें।
दूसरी चीज़ है नेटवर्क कैसे क्रिएट करें, कनेक्शंस कैसे बिल्ड करें और थर्ड चीज़ है कि आपको अपने फ्रीलांसिंग को बिज़नेस जैसे मैनेज करना पड़ेगा। आगे जाके आपको इसको बिज़नेस जैसे ही काम करना पड़ेगा, नहीं तो आप ज़्यादा टाइम तक फ्रीलांसिंग नहीं कर पाओगे। तो इन स्किल्स की भी हम थोड़ी सी बात करेंगे। तो सबसे पहले लेट्स स्टार्ट कि अभी इस टाइम इन डिमांड स्किल्स कौन से हैं। तो देखिए अभी as per the current data of LinkedIn, मतलब लिंक्डइन पर भी जो लोग हायर कर रहे हैं फ्रीलांसिंग के लिए, या फिर फाइवर पर अगर देखा जाए कि ज़्यादातर फाइवर जो एक बहुत फेमस फ्रीलांसिंग टूल है, एक फ्रीलांस फाइवर जो कि एक फेमस फ्रीलांसिंग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, तो वहाँ पर जितने भी सर्चेज हो रही हैं उनके बेसिस पर अपन कुछ कैटेगरीज जो है निकाल सकते हैं जिसमें पॉपुलैरिटी काफ़ी बढ़ रही है। पहली चीज़ है digital marketing. Yes, digital marketing is a wonderful freelancing skill जो आप सीख कर आज के टाइम में, इसके अंदर भी आप डिजिटल मार्केटिंग में आपको ये नहीं करिए पूरा डिजिटल मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग में भी जो छोटे-छोटे डायमेंशंस हैं जैसे एसईओ है, हमारा पेड एड्स है, उसी के साथ में कंटेंट राइटिंग है, उसी के साथ में हमारा ईमेल मार्केटिंग है, ऑफ पेज एसईओ है, तो ये चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर चल रही हैं। अब ऑब्वियसली बात है जो चीज़ पॉपुलर है मतलब जिसकी डिमांड ज़्यादा है तो लोग वहाँ पर कंपटीशन भी ज़्यादा होगा, मतलब काफ़ी लोग उस सर्विस को दे रहे होंगे, तो इस केस में थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। बट आपकी अगर अच्छी आपकी पोर्टफोलियो है, अच्छा आप रिजल्ट दे पा रहे हो, प्राइसेस आपके न, मतलब जो हैं एक कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग है, तो उस केस में आप सर्वाइव कर सकते हो इस फील्ड में। दूसरी हमारी फील्ड है कंटेंट राइटिंग। तो कंटेंट राइटिंग में हर तरह का कंटेंट, चाहे मैं इमिग्रेशन कंटेंट राइटिंग की बात करूँ, एकेडमिक कंटेंट क्रिएशन की बात करूँ, मार्केटिंग कंटेंट क्रिएशन की बात करूँ, वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर चल रहा है क्योंकि आज मान लो कोई पर्सन वेबसाइट भी बनाता है तो उसको भी कंटेंट लिखवाना है। आज कोई पर्सन अपना एकेडमिक मतलब स्कूल कॉलेजेस वालों को भी ज़रूरत पड़ती है अपने कंटेंट लिखवाने के लिए, कोई बुक लिखवाना चाहता है, कोई अपना एसईओ करवाना चाहता है तो उसके लिए कंटेंट राइटिंग की ज़रूरत होती है। मतलब डिजिटल मार्केटिंग में भी कंटेंट राइटिंग हमें चाहिए होता है। कंटेंट राइटिंग बहुत पॉपुलर है और एक नेक्स्ट फील्ड जो सबसे ज़्यादा और आई थिंक 2024 में सबसे ऊपर जाने वाली है, क्योंकि देखो यूट्यूब बहुत पॉपुलर हो रहा है, वीडियो क्रिएशन बहुत पॉपुलर हो रहा है, तो बहुत सारे लोग वीडियो क्रिएशन में जा रहे हैं। तो जब वीडियो क्रिएशन में बंदा जा रहा है तो वीडियो एडिटर्स और ग्राफिक डिजाइनर्स दो की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है, अभी भी है लेकिन और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है। वीडियो क्रिएटर्स यानी हमारे वीडियो एडिटर्स हो गए, ऑडियो एडिटर्स हो गए एंड हमारे ग्राफिक डिजाइनर्स हो गए। ये जो ऐसा स्किल है अगर आपके पास ये है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो आप सीख सकते हो। हमारे पास ऑडियो एडिटिंग से लेकर video editing, Canva designing, graphic designing, video editing, सारे जो कोर्सेज हैं वो अवेलेबल है इसी चैनल पर। तो डब्ल्यू एस क्यूब टेक आप कोई भी कीवर्ड डाल के डब्ल्यू एस क्यूब टेक टाइप करोगे तो वो कोर्स का फुल आपको लिंक मिल जाएगा। यूट्यूब पर जाओ और टाइप करो video editing W S cube tech तो वीडियो आपको मिल जाएगी। आप टाइप करो इलस्ट्रेटर डब्ल्यू एस क्यूब टेक तो पूरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आपको ए टू जेड वो चीज़ सिखाई गई है। तो कोर्सेज कहाँ से, तो जो कोर्सेज हैं वो भी आपके लिए अवेलेबल है। You can learn them, you can पूरा वो कोर्स सीख कर आप क्या कर सकते हो, उस freelancing स्किल को ग्रैब कर सकते हो। तो ये कुछ अ, ऐसे अ, चीज़ें हो गई जो आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर चल रही हैं। उसके अलावा अगर आप और किसी चीज़ में अच्छे हो, जैसे कि you are you have a good voice, you can you can become a voice over artist, ठीक है। तो इसका भी freelancing पर थोड़ी सी डिमांड बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा नहीं, हाँ थोड़ी डिमांड इसकी बढ़ रही है। उसके अलावा थोड़ा जाओ, एक्सप्लोर करो, जो इंपॉर्टेंट हमारे टूल्स हैं उनको एक्सप्लोर करो और देखो वहाँ पर कौन-कौन से ऐसे अ, स्किल्स हैं जो लोग ज़्यादा सर्च कर रहे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट बात आती है कि भाई ऑनलाइन प्रेजेंस जो है हमारी कैसे क्रिएट करें, ठीक है। अब ऑनलाइन प्रेजेंस के लिए सबसे पहला ये कि आप अपनी एक वेबसाइट बना सकते हो। जैसे मान लो I am a web developer, तो मैंने एक वेबसाइट बना दी जहाँ पे मैंने अपना नाम, अपनी जो क्वालिफिकेशंस हैं, जो मैंने वहाँ पर जो जो लैंग्वेजेस के अंदर मैं काम कर सकती हूँ वो मैंने सारी चीज़ें डाल दी। जिस भी तरह की मैं वेबसाइट बना सकती हूँ कुछ वो मैंने अपने पैकेजेस डाल दिए। चार पाँच पेज की मैंने एक अच्छी जो है वेबसाइट बना दी और उसका मैं एसईओ करके अपनी उस वेबसाइट को प्रमोट कर रही हूँ, जिससे कोई भी पर्सन अगर सर्च करे जैसे वेबसाइट डेवलपर या website developer in India, website developer in Delhi, for example in keywords पर, तो मेरी वेबसाइट वहाँ पर दिखे। तो अगर आप फ्रीलांसर हो तो भी आप एक वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि आपको कोई अदर टूल्स पर ही डिपेंड रहना पड़ेगा या अदर प्लेटफॉर्म्स से ही आपको क्लाइंट्स मिलेंगे, आप अपने खुद के क्लाइंट्स खुद से जनरेट कर सकते हो। तो you can use और create a particular professional website, portfolio website भी आप एक बना सकते हो। बट हाँ, उसका आपको एसईओ करना पड़ेगा या पेड एड्स चलाने पड़ेंगे, तभी जो है वो लोगों को दिखेगी, ठीक है। दूसरी चीज़ है फेमस freelancing प्लेटफॉर्म्स, उन पर आप अपना अकाउंट बना सकते हो, अपने गिग्स बना सकते हो। गिग्स क्या होता है कि आप अपना एक स्किल, जो भी आप काम कर सकते हो, जैसे भाई मैं लोगो डिजाइन कर सकती हूँ, लोगो क्रिएट कर सकती हूँ मैं, तो उसका मैंने एक बैनर बना दिया, एक वहाँ पर जो मैंने ऐड कर दिया। बाय the way ये जो freelancing कोर्स की मैं बात कर रही थी, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें आप ये सारी चीज़ें एकदम स्क्रैच से सीख जाओगे, ठीक है। उसी के साथ में अब ये बात करते हैं कि फेमस freelancing प्लेटफॉर्म्स कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहला जो सबसे पॉपुलर इंडिया में एज वेल एज वर्ल्ड में जो सबसे पॉपुलर freelancing प्लेटफॉर्म है, जहां से आपको national as well as international clients मिल सकते हैं, वो है फाइवर। तो ज़्यादा अगर मैं आज के टाइम में बात करूं तो ट्रैफिक जो है फाइवर पर बहुत अच्छा है। दूसरा हमारा प्लेटफॉर्म है अपवर्क, ठीक है। अपवर्क के अलावा हमारे एक और दूसरा प्लेटफॉर्म है that is गुरु। गुरु के साथ में ही एक और प्लेटफॉर्म जो मैं आज के टाइम में आपको रिकमेंड करूँ that is Freelancer. Freelancer yes, खुद एक साइट का नाम है। उसी के साथ में there are various sites, but याद रखिएगा इन वेबसाइट पर भी कंपटीशन जो है आज के टाइम में बढ़ रहा है, तो ऐसे केस में you have to outperform them. आपको अपनी प्राइसिंग स्टार्टिंग में थोड़ी सी नेगोशिएबल और कह सकते हो आप कॉम्पिटिटिव आपको रखनी पड़ेगी, मतलब कम ही प्राइस रखनी पड़ेगी। और अगर कोई क्लाइंट है, जैसे मान लो आपने दस डॉलर प्राइस रखी हुई है, क्लाइंट आपको कहता है एक डॉलर में काम कर दो, एक बार के लिए कर देना। I know I know I can understand कि आप ऐसा बोलोगे नहीं मैम हमारा तो काम में बहुत एफर्ट लगते हैं, इतने कम पैसे में कैसे। तो पॉइंट मेरा ये है, फॉर द स्टार्टर्स उस अकाउंट पर, उस प्लेटफॉर्म पर अपने रिव्यूज बढ़ाने के लिए, अपने जो नंबर्स ऑफ ऑर्डर्स होते हैं वो बढ़ाने के लिए स्टार्टिंग में आप एक बार मिनिमल कॉस्ट पर भी आप काम एक बार शुरू कीजिए, ठीक है। मेरा रिकमेंडेशन है, बाकी आपकी मर्जी, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ है, आप सोशल मीडिया को भी यूज़ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करेंगे, वेबसाइट्स को यूज़ करेंगे। काफ़ी सारे लोग मैंने देखे हैं जो सोशल मीडिया के लिए कंटेंट बना रहे हैं, यूट्यूब के लिए, इंस्टाग्राम के लिए, और then they are asking people भाई if you need this service I am here and you can contact me on this number. मतलब आपको किसी प्लेटफॉर्म पर भी जाने की जरूरत नहीं है। सोशल मीडिया पर अच्छा कंटेंट बनाओ, लोगों को बताओ, रील्स बनाओ that if you want this thing, if you want this help then you can contact me. तो इस तरह से वो रील्स बना के, वीडियोस बना के, ठीक है, वहाँ से भी आप क्या कर सकते हो, क्लाइंट्स ले सकते हो। तो ये तीन तरीके हो गए जहाँ से आपको क्लाइंट्स मिलेंगे। एक फोर्थ तरीका हो गया ऑफलाइन। तो इसके लिए अपने फ्रेंड्स, फैमिलीज, अपने रिलेटिव्स सबको एक मैसेज कर दो कि भाई ये ये मैं सर्विसेज देता हूँ, लोगो मेकिंग हो गया, चाहे ग्राफिक डिजाइनिंग हो गया, वेब डेवलपमेंट हो गया। सो अगर आप या फिर आपके नोन में किसी को ये सर्विसेज चाहिए, दे कैन कॉन्टेक्ट मी, ठीक है। अब इसमें आप एक और चीज कर सकते हो कि आप ना एफिलिएशन भी, अब यहाँ पर आप एक चीज कर सकते हो कि उनको कुछ बोनस भी आप प्रॉमिस कर सकते हो कि भाई अगर मेरे को प्रोजेक्ट मिलता है तुम्हारे एंड से, मतलब तुम्हारे कोई रेफरेंस से मुझे कोई ऑर्डर मिलता है, ten percent I will give you the commission. ऐसी कोई चीजें करोगे तो कोई पर्सन चाहेगा कि यार इसको बड़ा प्रोजेक्ट दिलाऊं जिससे टेन परसेंट उसको या ट्वेंटी परसेंट मेरे को मिले। तो ऐसी चीजें भी आप उनको ना थोड़ा सा बता सकते हो कि यार थोड़ा सा लालच दे सकते हो, है ना, कुछ नहीं से कुछ तो आएगा, ठीक है। अब दूसरी चीज होती है बिल्ड योर रेपुटेशन। अब देखो यहाँ पर ना आधे से ज्यादा लोग का फ्रीलांसिंग करियर खत्म हो जाता है। मैं बताती हूँ आपको। अभी भाई अपना मेन गोल है क्लाइंट्स आने चाहिए, क्लाइंट्स आने चाहिए, बट जब क्लाइंट्स आ जाते हैं तो उनको अपन वो क्वालिटी प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, वहाँ पर हम अपना डेडिकेशन के साथ काम नहीं कर रहे हैं। इससे क्या होता है, आपकी पहली चीज़ अगर आप ऑनलाइन अपने क्लाइंट को ढूंढा है तो वहाँ पर आपका रिव्यू, आपकी रेटिंग खराब होती है, जिससे फर्क पड़ेगा नेक्स्ट क्लाइंट आपको कितना जो है ऑर्डर देगा या नहीं। दूसरी चीज़, अगर आप ऑफलाइन कोई क्लाइंट है तो वो चार लोगों को और जाके बताएगा कि भाई इसका काम अच्छा नहीं है, इससे काम नहीं करवाना है, है ना। क्योंकि mouth publicity, mouth publicity freelancing में बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। आई हैव सीन पीपल, ठीक है, आई I have seen people जो कि इनको एक प्रोजेक्ट जैसे फाइवर से मिला, फिर उस पर्सन को उन्होंने सर्विसेज दी, तो उस पर्सन ने किसी थर्ड पर्सन को जाके बताया भाई मैंने ये चीज़ वहाँ से करवाई, ये वीडियो एडिटिंग मैंने वहाँ से करवाई या लोगो वहाँ से बनवाया, फिर वहाँ से उसको ऑर्डर मिला। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, माउथ पब्लिसिटी से अच्छा आप अर्न कर सकते हो। तो इसका पहली चीज़ है आपको रेपुटेशन अपने बिल्ड करनी है। पहला तरीका हाई क्वालिटी वर्क प्रोवाइड करना है। सामने वाले को अगर उसने एक रुपये आपको दिया है, आपको दस रुपए का काम उसको देना है for in your initial days. Initial days में एक रुपए का काम, आप एक रुपए का काम का पैसा लिया है तो दस रुपए का काम उसको करके दो। अच्छा क्वालिटी काम आपको कंसिस्टेंटली बना के रखना है, जितना हो सके बेस्ट से बेस्ट काम देना है। क्लाइंट से ना कभी बहस नहीं करनी, मैं आपको एक चीज समझा देती हूँ। क्लाइंट बोल रहा है भाई ये यहाँ पे गड़बड़ है, ठीक है, you are right, I will do my best to improve that thing. तो हमेशा ये चीज अपने माइंड में रखनी है। दूसरी चीज, क्लियर कम्युनिकेशन रखो।
क्या क्लाइंट को चाहिए, क्या आप दे सकते हो, वो क्लियर कम्युनिकेशन रखो। एक चीज मैं एक लाइन हमेशा बोलती हूँ, that is my favourite quotation of all the time, I follow that also, कि always promise what you can deliver, then deliver more than you have promised. मतलब सिर्फ उतनी चीज का वादा करो सामने वाले को जितना आप उसको डिलीवर कर सकते हो, जितनी आपकी कैपेसिटी है, फिर उसको उतना अच्छा काम डिलीवर करो जितना आपने प्रॉमिस किया था उससे कई ज्यादा। तो ये चीज हमेशा याद रखना, क्लियर कम्युनिकेशन रखो। आपने 5 पेज की वेबसाइट बोली है, ये ये इंटरफेसेस बोले, तो क्लाइंट को कंफर्म कराते जाओ हर एक पॉइंट पे, भाई देखो ये देखो ठीक है, ये देखो ठीक है, अभी कंटिन्यू करें। हर चीज पर अप्रूवल लेना ये आपका काम है, क्योंकि क्लाइंट आपको पैसा दे रहा है, दैट इज योर मास्टर, तो उसकी बात मानना जरूरी है। दूसरी चीज, कई बार ऐसा होता है भाई प्रोजेक्ट्स आए जा रहे हैं आए जा रहे हैं, हम अपना टाइम ही मैनेज नहीं कर पा रहे। क्लाइंट को बोला 2 दिन बाद प्रोजेक्ट देना है, हम उसको 4-5 दिन डिले कर रहे हैं क्योंकि दूसरा प्रोजेक्ट पड़ा है। ऐसा कभी नहीं करना है, ऑलवेज बी ऑन टाइम। और इवन जब आप थोड़ा और पढ़ोगे ना फ्रीलांसिंग के बारे में, तो उसमें आपको पता चलेगा इवन जो ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं, फाइवर, अपवर्क, फ्रीलांसर, ये लोग क्या करते हैं, अगर आपने डिले किया ना प्रोजेक्ट देने में तो आपकी रेटिंग कम कर देते हैं ऑटोमेटिकली, वहां पे दिखा देते हैं भाई ये पर्सन डिले करता है, तो मेक श्योर करो ये टैग आपके प्रोफाइल पे ना लगे। दूसरी चीज, क्लाइंट से, जो भी क्लाइंट है, चाहे प्रीवियस क्लाइंट है चाहे करंट क्लाइंट है, उससे फीडबैक लो, उससे पूछो भाई ये ठीक है, नहीं अच्छा लगा, क्या कमी है बताओ, I try to improve. तो ये फीडबैक वगैरह लेना जरूरी है। दूसरी चीज, हमेशा डू वन थिंग, ये आपके बहुत काम आएगी। कोई भी आपका एक्स क्लाइंट है, मतलब जिससे वो पहले आप सर्विसेज दे चुके हो, या फिर कोई करंट क्लाइंट है, ऑलवेज उसको बोलो भाई मेरा काम अच्छा लगा, एक छोटा सा रिव्यू डाल दे, ठीक है। रिव्यू कैसे, या तो वीडियो ट्राई करो 100% उसको बोलो कि प्लीज मेरे को वीडियो रिव्यू चाहिए भाई, 10 सेकंड का, 20 सेकंड का, 30 सेकंड का, वो बोल दे कि भाई इस फलाने बंदे से मैंने सर्विसेज ली थी, मुझे अच्छा लगा एंड बहुत अच्छा इन्होंने काम किया, बहुत कोऑपरेटिव, तो ऐसी वीडियोज बना लो। वो फिर आप अपनी वेबसाइट में, मतलब क्लाइंट से पूछना है कि भाई इस प्रोफाइल को, इस वीडियो को क्या मैं यूज कर सकता हूँ अपने इंस्टाग्राम वगैरह के लिए, तो वहां से फिर लोग आएंगे। तो ये चीज है ना, लाइव रिव्यू जब लोगों को देखते हैं उनको पता चलता है भाई ये बंदा जेन्युइन है, इससे सर्विसेज लेनी चाहिए। तो ये बहुत आपका इफेक्टिव रोल प्ले करता है। वीडियो रिव्यू नहीं बना के दे सकता तो उसको बोलो भाई तो मैसेज में लिख दे, फिर उसका स्क्रीनशॉट वगैरह आप यूज कर सकते हो। दूसरी चीज, अब यहाँ पर ना एक चीज है जो बहुत सारे लोगों को मैंने करते हुए देखा है, भाई फ्रीलांसिंग शुरू कर दी, जॉब भी साथ में कर रहे हैं, और अब जब फ्रीलांसिंग अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं कि भाई अभी तो घर में शादी है, अभी तो हमें कहीं बाहर जाना है, अभी प्रोजेक्ट नहीं करते, मना कर देते हैं। ट्राई करो कि जब तक कोई ऐसी इमरजेंसी ना हो ना, किसी भी प्रोजेक्ट को मना मत करो। हाँ, ऑलरेडी कोई प्रोजेक्ट पड़ा है तो उसको बोल सकते हो भाई अभी तो मेरे पास ये प्रोजेक्ट है, 3 दिन बाद में मैं आपका प्रोजेक्ट ले लूंगा या 2 दिन बाद में ले लूंगा। इस तरह से आप अवॉइड करो कि कोई किसी भी तरह का प्रोक्रास्टिनेशन जिससे कि आपके क्लाइंट बने रहें, क्योंकि हो सकता है आज आपके पास अपॉर्चुनिटी है, कल ना आए। तो इसीलिए जितना हो सके किसी भी चीज़ को अवॉइड या फिर प्रोकास्ट मत करो। ये मत सोचो छोड़ो यार जाने दो और आ जाएंगे प्रोजेक्ट, नहीं, ऐसा कभी नहीं सोचना है, क्योंकि इतना कॉम्पिटिशन है यार। आज आप ये वीडियो देख रहे हो, ठीक है, आपके साथ में अभी व्यूज देख सकते हो कितने और लोगों ने देखी होगी। उसी तरह से जो मैंने आपको फ्रीलांसिंग का कोर्स बताया, उस कोर्स पर देखो कितने व्यूज हैं, उतने लोगों ने वो फ्रीलांसिंग कोर्स देख के फ्रीलांसिंग सीख चुके हैं।
तो आप खुद सोचो कि इतना कंपटीशन मार्केट में है, आज आपने उसको मना कर दिया, उसको अगर काम करवाना है क्लाइंट को तो वो किसी और के पास जाएगा ही जाएगा। तो इस चीज़ को ट्राई करो कि जितना हो सके प्रोक्रास्टिनेशन अवॉइड करो। उसी के साथ में थोड़ी सी बात करते हैं भाई नेटवर्क वगैरह कैसे बनाएं, तो और फ्रीलांसर्स होते हैं उनसे आप कोलैबोरेट कर सकते हो। अब आप बोलोगे कि भाई दूसरा फ्रीलांसर मुझे क्यों अपॉर्चुनिटी देगा, तो यहाँ पर एक सिंपल सी चीज़ बताती हूँ। जैसे I am a digital marketer, अब डिजिटल मार्केटर को भी ना और फ्रीलांसर्स की ज़रूरत पड़ती है। जैसे मान लो मेरे पास एक क्लाइंट आया, उसने बोला भाई मेरी वेबसाइट का एसईओ करना है। अभी उसकी वेबसाइट लेट्स से एक कोड में बनी हुई है जो मुझे नहीं आता, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको उस वेबसाइट डेवलपमेंट से रिलेटेड होती हैं। तो मैंने क्या करना है, मुझे भाई डेवलपर चाहिए। अब क्लाइंट से मैंने बोला, क्लाइंट ने बोला मेरा तो डेवलपर नहीं है, तुम देखो कैसे करना है। मैं फिर क्या करूंगी, किसी और फ्रीलांसर को वो करूंगी ना, कॉन्टेक्ट करूंगी जो डेवलपमेंट में एक्सपर्ट हो। तो इस तरह से ये काम बनता है। आज मैं डिजिटल मार्केटर हूँ, मुझे वेब डेवलपर की जरूरत है, मैं किसी वेब डेवलपर को ढूंढूंगी। तो अगर आप मुझसे कॉन्टेक्ट करते हो फॉर एग्जाम्पल, तो नेक्स्ट टाइम मुझे पता है भाई ये बंदा वेब डेवलपर है, मैं आपको कॉन्टेक्ट करूंगी। उसी के साथ में जैसे मान लो मुझे ग्राफिक डिजाइनर की जरूरत है, ठीक है, मेरे पास एक प्रोजेक्ट है उसमें मेरे को ग्राफिक डिजाइनिंग की जरूरत है। तो कई बार ऐसा होता है हम आउटसोर्स करते हैं, भाई मैं नहीं कर सकती, मेरे पास टाइम नहीं है ग्राफिक डिजाइनिंग का, मैंने किसी और से वो कर लिया। कई बार मान लो I am a famous freelancer, आपने मुझसे कांटेक्ट किया, मेरे पास कोई प्रोजेक्ट आया, मेरे पास टाइम नहीं था, मेरे पास ऑलरेडी प्रोजेक्ट चल रहा था, मैं आपको क्या कर सकती हूँ, आउटसोर्स कर सकती हूँ। This is called drop shipping. तो जब आप कुछ अच्छे फ्रीलांसर से कांटेक्ट में रहते हो तो कई बार आपको, आप उनसे बात करो, आप उनको बताओ कि सर मैं ये सर्विस देता हूँ या फिर मैम मैं ये सर्विसेज प्रोवाइड करता हूँ, कभी भी आपको इस तरह का काम चाहिए हो आप मुझे बताओ। तो इस तरह से क्या होता है, क्योंकि कोई भी एक बड़े लेवल पर अगर फ्रीलांसर कांटेक्ट कर रहा है तो ऑब्वियस सी बात है उसके पास काम ज्यादा होगा। तो ऐसे में ये एक मैं आपको टिप दे रही हूँ, आप जो दूसरे फ्रीलांसर्स हैं अपनी फील्ड में, फाइवर पर ही जाके सर्च करो, उनको बोलो भाई मैं ये सर्विस देता हूँ, if you have any kind of this service, कभी भी कोई काम हो तो मुझे बताना। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, दूसरे फ्रीलांसर से कांटेक्ट करके प्रोजेक्ट्स ले सकते हो। दूसरी चीज़ है माउथ पब्लिसाइज, अपने फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव सबको एक मैसेज कर दो, भाई ये सर्विसेज मैं प्रोवाइड करता हूँ, ये ये मेरी स्पेशलिटीज हैं, कोई भी आपको काम हो मुझे बताइए। फिर आप अपने जो क्लाइंट्स हैं, आपके प्रीवियस क्लाइंट्स हैं या जो करंट क्लाइंट्स हैं, उनको बोलो भाई हम तुम्हें डिस्काउंट दे रहे हैं, हम तुम्हें डिस्काउंट दे रहे हैं, तुम हमें और क्लाइंट्स जो हैं किसी को रेफरेंस दो हमारा। आप उनको रिक्वेस्ट कर सकते हो कि guys I am I I have to make money for this thing. आप उनको अपनी प्रॉब्लम बता सकते हो, आप उनको बता सकते हो I have no job, I this is my bread and butter, I have a family to feed. तो आप उनको बता सकते हो, उनको बोल सकते हो भाई कोई भी ऐसा आपके पास काम हो प्लीज मुझे बताइए एंड लोगों को रेफर कीजिए। और उसी के साथ साथ आप उनको थोड़ा सा वो कर सकते हो कि अ, अगर आप हमें प्रोजेक्ट देते हो, आपके रेफरेंस से हमारे पास प्रोजेक्ट आता है तो हम आपको इतना परसेंट जो है कमीशन देंगे। तो इस तरह की डील्स भी आप कर सकते हो, ठीक है।
उसके साथ में नेक्स्ट चीज़ ऑलवेज ऑलवेज अपने freelancing को एक freelancing part time job नहीं समझना है। You have to manage it like a business, you have to treat it like a business. आप ये मान के चलो ये मेरा बिजनेस है। सबसे पहली चीज़ फेयर रेट्स आपने रखनी है। ऐसा नहीं कि या तो बिल्कुल ही फेयर रेट्स रखनी है। फेयर रेट्स का मतलब होता है कि ऐसी रेट जो क्लाइंट के लिए और आपके लिए दोनों के लिए बेनिफिशियल हो। हाँ, स्टार्टिंग में आप थोड़ा कम रेट्स पे काम कर सकते हो, अच्छी क्वालिटी अगर आप पोर्टफोलियो बनाने के लिए कर रहे हो तो, लेकिन at the point of time ऐसी भी रेट्स नहीं रखनी जो क्लाइंट बोले भाई इससे आधे में तो कोई दूसरा पर्सन करके दे रहा है। और नेगोशिएट, आज किसी क्लाइंट को जाने मत दो, कुछ ना कुछ डील करो, कुछ ना कुछ सर्विसेज में कम ज़्यादा करवा के या प्राइसेस में कम ज़्यादा करा के ट्राई करो कि उससे आपको प्रोजेक्ट मिल जाए। तो क्लाइंट से नेगोशिएट करना, बात करना, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे करना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी चीज़ देखो कितनी इनकम आपकी आ रही है, कहाँ खर्च हो रही है, मंथली हिसाब निकालो, ठीक है भाई फाइवर से मैंने इतने कमाए, अपवर्क से इतने कमाए, वेबसाइट से इतने प्रोजेक्ट आए, एक महीने में इतना हुआ, फिर उसको कहाँ सेव करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, कैसे अपने और स्किल्स को अपग्रेड करना है। तो ऐसा नहीं बस पैसा आया जा रहा है, खर्च कर रहे हैं, कल का पता ही नहीं, नहीं, उसको एक बिजनेस की तरह, एक सैलरी की तरह समझो। दूसरी चीज, प्रोटेक्ट योरसेल्फ लीगली। यहाँ पर जब आप कोई इनकम जनरेट कर रहे हो, पैसा इन्वॉल्व है, किसी से आपने पैसा लिया है, तो आप जो पैसा उसने आपको दिया है उसके बदले में उसको वो प्रोडक्ट या सर्विस मिलनी चाहिए। That is the rule, that is the law, ठीक है, सिंपल चीज। आज ट्राई करो किसी के साथ आप फेक प्रोमिसेस मत करो। मान लो आज मैंने क्लाइंट से प्रोजेक्ट ले लिया, पैसा उसने मेरे को एडवांस डाल दिया, मैं वो प्रोजेक्ट नहीं कर पाई, इमीडिएटली उसको या तो एडवांस ट्रांसफर करो या फिर जो भी आपने उसको सर्विसेज देनी है उतना दे के और उससे फिर पेमेंट लो। ऐसा नहीं करना है पैसा ले लिया और भाई बैठे हैं, ठीक है पैसा तो आ गया ना, ऐसी चीजें नहीं करनी है। देखो यार, मैं एक बहुत सिंपल सी, I am very spiritual person, I totally believe जो तुम यहाँ किसी का नुकसान करोगे ना फाइनेंशियली या इमोशनली, ऊपर जाके तुम्हारा हिसाब होने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, किसी के भी पैसे खराब नहीं करने, किसी को भी चीट नहीं करना, ठीक है। नहीं तो सब देखने वाले ना सब देख रहे हैं, ठीक है। चलो यहाँ तुम बच जाओगे बट ऊपर जाके किसको जवाब दोगे, है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। दूसरी चीज़, आईटीआर फिल करना जरूरी है। जिनको नहीं पता आईटीआर, आईटीआर क्या होती है, मैं बता देती हूँ। It is income tax return. हर साल थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, इंडिया की बात कर रही हूँ, आप अपनी कंट्री का देख सकते हैं अगर आप किसी दूसरी कंट्री से हैं तो, हर साल थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद में you have to fill your ITR कि इस ईयर आपने कितना पैसा कमाया है, उसका गवर्नमेंट को टैक्स देना होता है। वो भी पाँच लाख से ऊपर अगर इनकम आपकी जा रही है ईयरली तो होता है। तो किसी सीए के थ्रू या कुछ भी एक आईटीआर भर दो, हजार पंद्रह सौ रुपये वो लेंगे। अब मैं आपको एक और चीज़ बताती हूँ, अब इसके फायदे क्या हैं। आप सोचोगे मैम क्यों भरने। पहली चीज़, आप जितना भी काम कर रहे हो ऑनलाइन कर रहे हो, इनकम जो है पूरी ट्रैक हो रही है, कहीं ना कहीं से पैसा आ रहा है। और पता है कई बार क्या होता है, जैसे फाइवर पे आपको पैसा आया तो टीडीएस कट जाता है, मतलब टेन परसेंट वो पहले से काट के आपको भेजेंगे, तो वो टीडीएस को भी आप क्लेम कर सकते हो। तो ऐसा नहीं आईटीआर में हमेशा पैसे देने ही होते हैं, पैसे मिलते भी हैं बहुत सारे, टीडीएस आप कलेक्ट कर सकते हो।
जैसे टीडीएस कहीं से कटा और मुझे लगता है भाई मेरी 10% से मेरी 5 लाख से ज़्यादा इनकम हुई नहीं है, तो आप उस टीडीएस को क्लेम कर सकते हो, ठीक है? तो ऐसा नहीं है आईटीआर में नुकसान ही होता है। दूसरी चीज़ आईटीआर से ना आपका सिबिल स्कोर, आपकी जो एक फाइनेंशियल कैपेबिलिटी है वो बढ़ती है। आज आप कहीं पे भी लोन लेने जाओगे, घर लेना है, कार लेनी है, तो उसके लिए वो मांगते हैं कि भाई आपका 3 साल का आईटीआर दिखाओ। तो आईटीआर जब भरा हुआ है, कुछ इनकम उसमें दिख रही है, तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा होता है। और जो बता देती हूँ जिनको नहीं पता, फ्रीलांसिंग की जो इनकम होती है वो कैजुअल इनकम में जाती है, यानी अदर सोर्सेज की इनकम में जाती है। तो ये आपका सीए वैसे आपको बता देगा, तो ट्राई करो अपना आईटीआर भरने की, जिससे आप काफ़ी ज़्यादा लीगल साउंड करो। उसी की तरह आप अगर ना एक प्रोफेशनल वेबसाइट बनाई है और उसके थ्रू फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट ले रहे हो, तो ट्राई करो एक जीएसटी में भी रजिस्टर करा लो, अगर अच्छी इनकम हो रही है तो जीएसटी में रजिस्टर करा लो, क्लाइंट को प्रॉपर इनवॉइस दो अपनी सर्विसेज का, तो इससे आप और भी ज़्यादा प्रोफेशनल साउंड करते हो। और बहुत ज़्यादा जब बिजनेस बढ़ जाए तो अपनी कंपनी रजिस्टर कर लो, अपनी फर्म रजिस्टर कर लो, ठीक है। बाय द वे ये ज़रूर होगा अगर आप मन लगा के काम करोगे तो। सो आई होप आज की ये वीडियो रही होगी आपके लिए यूजफुल। बनना चाहते हो फ्रीलांसर, पहले तो कोर्स देखो, पहले तो ये वीडियो देख ली, समझ में आ गया क्या होता है। दूसरी चीज, कोर्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उसको देखो, सीखो, और जो भी स्किल आप सीखना चाहते हो वो सीखना जरूरी है कि फ्रीलांसिंग में करोगे क्या, है ना। ऐसा तो नहीं है भाई चार लोगों को जोड़ो और पैसा मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। कुछ सर्विसेज देनी पड़ेंगी आपको, आपको कुछ प्रोडक्ट देना पड़ेगा। तो पहले तो वो कोर्स सीखो, स्किल सीखो, पहले तो चूज करो क्या सीखना है, फिर सीखो। मोस्टली जितने भी आपको आईटी रिलेटेड कोर्सेज हैं वो यहीं मिल जाएंगे डब्ल्यू एस क्यूब टेक पर। और उसी के साथ में आप क्या करो, फ्रीलांसिंग जो मैंने कोर्स बताया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जिसका लिंक मिल जाएगा उसको सीखो, फ्री कोर्स है। फिर उसके बाद में अपना फ्रीलांसिंग करियर शुरू करो। I wish you luck, I wish you कि आप बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहें। अगर आप सही तरीके से काम कर रहे हो तो आपको बहुत ज़्यादा जो है सक्सेस मिले, आप काफ़ी अच्छा अर्न करें एंड अपनी फैमिली और खुद की लाइफस्टाइल इंक्रीज करें। So I hope this video is useful for you. Video अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर कर देना कि नेक्स्ट वीडियो कौन सी देखना चाहते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कीप लर्निंग।